हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, आज फिर से आपके लिए मैं अमेजिंग आइडिया लेकर के आई हूँ।
तो फ्रेंड्स, मैंने एक पुरानी साड़ी ली है। तो देखिए, आज मैं आपको बहुत ही सिंपल तरीका बताऊंगी ये गुदगुदा सा paydan बनाने का। ना ही आपको चोटी बनानी है, ना ही सुई धागा, ना ही क्रोशिया और ना ही फ्रिल बनानी है। बहुत ही सॉफ्ट बनेगा और पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाएगा। तो देखिए, उसके लिए सबसे पहले हम लेस को अलग कर देंगे क्योंकि ये हार्ड पार्ट है। फिर देखिए, यहाँ से हम फॉल भी अलग कर देंगे क्योंकि ये भी थोड़ा सा मोटा हो जाएगा एक्स्ट्रा। तो अब देखिए, हमें क्या करना है, साड़ी को एक बार के लिए साइड में रख देना है। और फिर देखिए, मैंने एक लेडीज़ पैंट प्लाजो ली है। तो उसको देखिए इस तरीके से नीचे से हार्ड वाला पार्ट है, डबल फोल्ड है, वो सिलाई में है, तो उसको कट कर देंगे। फिर मैंने यहाँ से कट किया है इसको। और फिर देखिए पॉकेट जो है कुछ इस तरीके से हाफ कटिंग हो गई है, तो उनको हटा देंगे। और फिर देखिए एक पैर के ऊपर और हार्ड पार्ट है, उसको भी मैंने कट कर दिया। अब इसको हम बीच में से सीधा सीधा कटिंग कर देंगे। दूसरे पैर की तरफ से भी सेम तरीके से कटिंग कर देंगे। बहुत ही सिंपल और आसान सा तरीका है, आज का कोई भी बना लेगा, इतना सिंपल तरीका है और बहुत ही खूबसूरत paydan बनकर आएगा। तो देखिए, इस तरीके से दोनों पार्ट लेंगे हम। अब चलते हैं मशीन पर। तो मशीन पर देखिए हमें क्या करना है, इसकी लंबाई चौड़ाई जो है स्क्रीन पर आपको नज़र आ रही है, कितना मेजरमेंट मैंने लिया है इसका। अब देखिए, मैंने ये ढाई इंच चौड़ी पट्टी ली है, इसको यहाँ से फोल्ड करके एक तरफ से सिलाई लगा देंगे। और ये देखिए, अब ये दो इंच की बच जाती है हमारे पास। तो अब देखिए हमें क्या करना है, उल्टी साइड ऊपर करनी है इस पट्टी की और यहाँ पर आधा इंच सिलाई में दबाएंगे और छोटी छोटी फ्रिल बनाएंगे। छोटी छोटी मतलब हाफ हाफ इंच की फ्रिल बनाते जाएंगे। ये, ये देखिए कुछ इस तरीके से। और ये फ्रिल जो है हमें पूरे में बनानी है, चारों तरफ पूरे राउंड में बनानी है। तो इस तरीके से देखिए पूरे राउंड में बना लेती हूँ मैं एक बार। तो देखिए मैंने ऐसे पूरे में फ्रिल बना ली है। अब देखिए दूसरा पार्ट लेंगे और इस तरीके से हाफ इंच अंदर की तरफ फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। ये पार्ट हमारा ओपन रहेगा। अब देखिए इस पार्ट को लेंगे, जैसे पहले रखा था वैसे ही रखेंगे और इसको इसके ऊपर देखिए उल्टी साइड ऊपर करते हुए रख देंगे। और जो हमने फोल्ड किया है वो साइड ओपन रखेंगे, बाकी तीन साइड हम इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे और आधा इंच सिलाई में दबाएंगे। तो फटाफट से बनकर ये हमारा paydan तैयार हो जाएगा। कोई भी झंझट नहीं करना हमको, कोई भी फ्रिल बनाने का आ, कुछ भी मतलब अलग से कोई झंझट करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ एक साड़ी चाहिए हमको। अगर आपके पास साड़ी नहीं है तो आप दुपट्टे भी ले सकते हो, क्योंकि दुपट्टे भी सॉफ्ट होते हैं। दुपट्टे आपको यहाँ पर पाँच दुपट्टे कम से कम चाहिएंगे, चार से पाँच दुपट्टे, तो आप दुपट्टों का भी यूज कर सकते हो। फिर देखिए तीसरी साइड भी देखिए यहाँ पर इस तरीके से मैंने सिलाई लगा ली है। और फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि हर एक वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके।
और कमेंट करके ज़रूर बताना हमारी वीडियो आपको कैसी लगती है। फिर देखिए मैंने इसको सीधा कर लिया है। अब हम साड़ी को लेंगे तो साड़ी को देखिए फोल्ड करने का तरीका भी मैं आपको बता देती हूँ कि किस तरीके से हमें जो है इसकी फोल्डिंग करनी है। सबसे पहले देखिए यहाँ पर मैं डबल फोल्ड कर रही हूँ, फिर इसको देखिए मैं यहाँ पर फोर फोल्ड कर रही हूँ, फिर देखिए आठ बार फोल्ड कर दिया है मैंने। अब इधर की तरफ से हमें तीन बार फोल्ड करना है इसको इस तरीके से। और देखिए अब नाप के देख लेंगे, बिल्कुल फिक्स जो है हमारी फोल्डिंग हुई है। अब देखिए हमें क्या करना है, इस तरीके से पकड़ना है और इसके अंदर इस तरीके से हम इसको डाल देंगे। अब इसको पूरे को पिनअप कर लेंगे। पिनअप करने से जो है साड़ी की इतनी ज़्यादा हमने तह बना दी है तो वो इधर उधर नहीं खिसकेंगी, एकदम फिक्स हो जाएगा एक बार यहाँ पर। अब हम मशीन पर चलते हैं। तो देखिए सबसे पहले तो जो ओपन पार्ट है उसको बंद कर देंगे, बिल्कुल एक लेवल में लेकर फिर इसको यहाँ पर हम जो है सिलाई लगाएंगे। और अब जो है हम इसके अंदर दो दो इंच की दूरी पर देखिए सिलाई लगाएंगे। और ये सिलाई आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग कोई भी डिज़ाइन बना के भी यहाँ पर लगा सकते हो, लेकिन सबसे सिंपल तरीका है वो मैं आपको बता रही हूँ यहाँ पर। तो सबसे सिंपल तरीका है दो दो इंच की दूरी पर हम इसमें लंबाई में सिलाई लगाएंगे पहले तो, और फिर दो दो इंच पर हमें चौड़ाई में इसके ऊपर सिलाइयाँ लगा देनी है। तो एक दो सिलाई मैं आपको लगा के दिखा देती हूँ जिससे जिससे आपको आइडिया हो जाएगा कि किस तरीके से हमें सिलाइयाँ लगानी है, कितनी कितनी दूरी से। तो देखिए ये मैं सिर्फ दो इंच की दूरी से लगा रही हूँ। आप इसमें इससे ज़्यादा दूरी ना करें, कम कर सकते हो, इससे ज़्यादा ना करें तो ही जो है अच्छा लुक आता है। फिर इसका ज़्यादा बड़ी बड़ी सिलाई लगाओगे तो इतना अच्छा नहीं लगेगा फिर, तो इसीलिए जो है अच्छी डिज़ाइन बनाना। आप ये देखिए इस तरीके से मैंने पूरे में सिलाइयाँ लगा दी और बहुत ही सॉफ्ट और गुदगुदा सा paydan 5 मिनट में बनकर तैयार हो गया। सिर्फ एक साड़ी से न चोटी बनाई, न सुई धागा, न क्रोशिया, किसी भी चीज़ की हमें झंझट करने की आवश्यकता नहीं पड़ी। और बहुत ही प्यारा देखिए सॉफ्ट, एकदम सॉफ्ट बना है क्योंकि साड़ी सॉफ्ट होती है। तो इस तरीके से आप भी बना सकते हो सिर्फ 5 मिनट में गुदगुदा सा paydan. तो कमेंट करके ज़रूर बताना आज का ये सिंपल और सरल तरीका आपको कैसा लगा है। मैं उम्मीद करती हूँ ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक कमेंट एंड शेयर ज़रूर करना। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सब लोग खुश रहिए, मस्त रहिए। बाय।